अब बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। पीएम ने झारखंड की पलामू रैली में कांग्रेस पर हमलों की बौछार कर दी। उन्होंने कहा कि अब मजबूत सरकार है, नेतृत्व मजबूत है, पाकिस्तान को करारा जवाब देता है और घर में घुसकर मारता है, नया भारत है। पीएम ने मुस्लिम आरक्षण पर भी कांग्रेस को घेरा है।
कांग्रेस के समय क्या हाल था, यहां बम फूटते थे, आतंकवादी गोलियां चलाते थे, निर्दोषों को मौत के घाट उतारते थे और दिल्ली की सरकार पाकिस्तान को लव लेटर भेजती थी, लव लेटर। अमन की आस लगाती थी, अमन की आस। पाकिस्तान जितने लेटर जाता थे उससे ज्यादा आतंकी भेजता था और बम गोले लेकर वो देश में खून की होली खेलते थे। उनके घर में कई प्रधानमंत्री थे, खुद चांदी के चम्मच से खाते रहे, गरीब की, दलित आदिवासी की झोपड़ी में फोटो खिंचवाते रहे, लेकिन गरीब के लिए कुछ नहीं किया। modi के 10 साल के सेवा काल में 25 करोड़ देशवासी गरीबी से बाहर निकले हैं, इसलिए वो आज भाजपा को आशीर्वाद दे रहे हैं। ये, ये कांग्रेस और उनके चट्टे बट्टे, ये जेएमएम और आरजेडी साहब, ये आदिवासियों का, पिछड़ों का, दलितों का आरक्षण में डाका डालकर आरक्षण में से कुछ हिस्सा छीन करके ये धर्म के आधार पर संविधान बदल करके मुसलमानों को देना चाहती है।